दोस्तो मैं आज आपको दिखाने वाला हूँ एक ऐसी मूवी जो कि बहुत रोमाचक है और एक मिश्टी मूवी आप कह सकते हैं मूवी का नाम है दस सिक्रेट नमबर दोस्तो मूवी के शुरुआत में हम देखते हैं साइमन को जो कि एक साइकरिटिक है एक हॉस्पिटल में वो याद करते हैं अपने बच्पन को बच्पन में एक अक्सिडेंट हुआ था और अक्सिडेंट में वे बज गया था और इससे वे काफी मयूस रहते हैं बीच बीच में इसके साथ ही डॉक्टर साइमन की पेशिंट प्रोफेसर अरसाइन को इंट्रडिउस किया जाता है जो कि एक मैथमेटिक्स जीनियस है डॉक्टर साइमन के सामने वे अपने हाथ में एक बोट को लेकर कुछ लिख रहा था और लिखने के बाद जब साइमन का द्वाथ वो बोट का है तो प्रोफेसर का कहना है कि ये जो मैंने लिखा है ये गलत लिखा है इनमें एक नंबर मिसिंग है और वो नंबर है ब्लीम और दिखा जाता है ये ब्लीम के बारे में ये प्रोफेसर सामन को बार बार जिकर कर रहे हैं और सामन इससे बहुत नाखुश देख रहे थे क्य तो उन्हें पता चलता है कि प्रोफेसर कोई आम mathematical नहीं है, वह बहुत high level की mathematician है, उनको बहुत award दिया गया है, ज्यादर कि उन्हें fields medal भी दिया गया है, और fields medal होता क्या है, फिल्स मेडल जैसे दिनवा में आसकर होता है हाइस्ट लेवल के आवर्ड, नोबेल होता है किसी कॉस के लिए हाइस्ट आवर्ड, वैसे ही मैथेमेटिक्स में हाइस्ट लेवल का जो आवर्ड होता है वो होता है फिल्स मेडल और यह देखके डॉक्टर साइमन चौक जाता है डॉक्टर साइमान और भी चौक जाता है ये दिखकर कि प्रोफेसर की कोई mental illness की history नहीं है और कोई trauma से भी नहीं गुज़रे है तो क्या प्रोफेसर सही कह रहा था ब्लीम नमबर क्या सही में है तो अगले दिन डॉक्टर साइमान को दिखाया था है चेंबर में प्रोफेसर के साथ बाचीत करते हुए डॉक्टर साइमान प्रोफेसर को पूछते हैं कि ये ब्लीम है क्या प्रोफेसर का कहना ही कि ये ब्ली साथ ऐसे करके मतलब ब्लीम नम का यह जो नंबर यह तीनों चार के बीच आ जाएगा तो डक्तर साइमन कहते हैं प्रूफ कीजिए उनके सामने कुछ जेलीबिन रख देते हैं और कहते हैं कि यहाँ से ब्लीम नंबर ऑफ जेलीबिन अलग किजिए मतलब एक जेलीबिन उठान लाएं कि तो गुस्टे में सभी जेलीबिन जो है इधर उधर फेक दिया दाप्रफेसरों मैं मैं प्रूफ कर सकता हूं लेकिन इकृ kokie टो कि ाया पके सांदी क्छ यहाप पर ही था मेरे वहाँ आपक्य बूष कर दिन देखेंगे पेन पेपर के वारे में सोचेंगे सब्सक्राइब को दिखता है कि एक मरकर पेन फ्रोंड में गिरा हुआ है तो वह उठा लेता है और चुपा लेता है और डॉक्टर साइमन कार्श को कहते हैं कि प्रॉपीटर को उनके रूम में छोड़ दिया जाए तब भी दिखा जाता है कि डॉक्टर साइमन वहां से एक जेलीविन उठाते हैं और जेलीविन से अपने बच्पन की वह घटना याद आ जाता है क्योंकि बच्पन में उस घटना के बाद वह सेम टाइप का जेलीविन मिला था जिसे कार चलाते वग डॉक्टर ने उरा दिया था और एक्सिदेंट होने के बाद डॉक्टर तो बजगया लेकिन जिसका एक्सिदेंट हो गया था वो मारा गया था तो डॉक्टर इसके बाद घर जाने के लिए लिफ्ट में उठा तो वह देखे कि जब फिफ फोर से फोर्ट टक आने में जो टाइम लगता है उससे जादा थर्ट फूर्ट तक आने में लगता है और थ्री से टू तक आने में नॉर्मल टाइम लग रहा है मतलब तीन और चार के बीची जो टाइम है वह एक्स्टा टाइम लिया जा रहा है वह लिफ्ट द्वारा तब हो सुचा यह क्या ब्लीम हो सकता है अलागि वह बाहर आगे और घर जाने लेगे घर जाने के बाद वह और भी डिसर्ट करने लेगे ब्लीम नंबर खोलेकर तब ही पता चला कि प्रोफिसर को एक कॉंफरेंस में अपने आउटबर्स के लिए एरिस्ट किया गया था तो अभी डॉक्टर साइमन अपने साथ जो प्रोफिसर की बातचीत हु कि अमरे यूनिवर्स में बहुत साथ हैं और शबी डामेंशन चसको अव् बी कॉमुनिकेट किया जा सकता है बलीम के मज़त से रॉस्थनी से भी तेज कॉमुनिकेट भी किया सकता है तब उन्हेंने एक चीटिव के देखा पेपर में रेंगते हुए तब ये एनीमेल लेवर है डॉक्टर साइमन इसलिए वह चीटि को बाहर जाकर फेल देता है ताके चीटी को कुछ लुक्सा ना पोहँचे इसके बाइrd दिखा जाता है Dr. Simon बार में बैठा हुआ है और ड्रिंक कर रहे है और प्रोफिसर के बारे में ही सोच रहे है क्योंकि उसके जो बाते हैं इसके बाद दॉक्टर साइमन को हर वक्त परिशान कर रहा था क्योंकि क्या है, इसका सिक्रेट क्या है, वगएरा वगएरा, तभी डॉक्टर कुछ बदाम तो रहा था, और उस वक्त डॉक्टर देखते हैं कि एक बदाम अपने आप बस्ट हो जाता है, और यह देखके चौक जाते हैं डॉक्टर, तभी पास में बार का जो ग्लास है वहापर देखते हैं, वहापर उन्हें नजर आता है कि वही प्रोफेसर एक मारकर पेंट से मैधिमेडिकल कॉलकुलोशन कर रहा था वो ग्लास पे, यह देखके वह चौक गया क्योंकि प्रोफे वहापर का जाता है कि वह बुरे लोग जो इसका एक्सडेंट रुआ है, उसे आडिंटीफाइ नहीं किया पाए और नीचे बैठके उन्हें जो अच्पन था वापर बैठके वह निउस देख रहा था, तभी जब दॉलक्टर गुमा तभी नीन्ट चूट जाते हैं डॉक् और सपना तोटर क्यों क्योंकि एक फोन कॉल आया था और फोन में पता चला कि वो प्रोफिसर अपने रूम में नहीं है तब ही डॉक्टर उपने गारी लेकर दुरत हस्पिरिल में जाते हैं और वहाँ पर देखते हैं वाड़ बय जो है जिन वह डॉक्टर को कहते हैं कि प्रोफिसर को कुछ दिर पहले ही हम लोग देखे थे लेकिन कुछ दिर बाद जब डबल चिक करने के लिए गए तब पर नह दिखते हैं तीन जेलीबिन वहाँ पर रखा जैसे प्रोफिसर उनको दिखाने के कोशिच कर रहा था जब डॉक्टर साइमन उन्हें प्रूप करने के लिए कहे थे इसके बाद दिखा जाता है उनके बच्पन की वही बारदाप जहापर वही ब्लैक मार्कर को बिना धकन के द लिए तो अभी वहाँ पर तीन जेलीबिन जीन ने ले लिया तो दो जेलीबिन लेना चाहिए लेकिन दभी देखते हैं डॉक्टर को आपर तीनों की तीन ही मौजुद है और अभी वापस से डॉक्टर को अपनी बच्पन की याद आयता है अभी सब दिखने लगता है डॉ मारा गया था वो कोई और नहीं यह प्रोफेसर ही थे मतलब डॉक्टर की बच्पन में यह प्रोफेसर इस उमर में थे और इसके साथ मूवी एंड हो जाता है लेकिन दोस्तों आप लोग शायद कन्फूस्ट होंगे तो मैं आपको बताता हूँ क्या हुआ था दोस्तों यह मूवी जो है यह मूवी टाइम ट्रेवल के उपर बेस्ट है यह प्रोफेसर पूरा जीवन लगा दिया था यह ब्लूम नंबर डिसकोबर करने के लिए मतलब टाम ट्रेविल एक लाएकिन बंद वहाँ पर कोट्री में तो इसलिए प्रोफेसर इसे प्रूव नहीं करवा थ तो इसलिए सब लोग प्रोफिसर पर हस रहा था और उन्हें mental sick बता दिया पहले जो arrest होना हुआ था उसके बाद से अभी mental hospital में इसलिए लाए गया हुए तो वहाँ पर ब्लीम नंबर डिसकवर करने के लिए कुछ औजाल ना होने के कारण वो जो marker pen था वो marker pen से अपने पूरे जो theory है दिवार में लिखा और जब ब्लीम नंबर डिसकवर हुआ तब वे time travel करने लेगे तो time travel करके पहले बार में चला गया बार में दिखा Dr. Simon को तो तभी वे वहाँ से भाग के दूसरे time में चला गया जो की दिखाया गया Dr. Simon की बच्पन और तभी वहाँ पर जाके road cross करते समय प्रोफेसर का accident वादा Dr. Simon की car से और यह movie में यह भी समझाने के कोशिश किया गया आपको अगर कुछ दिया जाता है भगवान या फिर कोई भी जो देते है उसका सही इस्तमाल कीजिए अगर आप सही इस्तमाल नहीं करेंगे तो आपसे वह चीज वापस लिया जाएगा यहाँ पर math genius बना गया था प्रोफेसर को और उनको blim discover करके time travel करने के लिए इजाज़त दिया गया था मतलब वह time travel कर सकते है तो time travel करने के दौरान उसे कुछ करने के वज़े इस जगा उस जगा बटक रहते तो इसलिए उनसे उनका जानी वापस ले लिया गया और इससे एक सब को सीख भी देते हैं यह movie तो दोस्तों आपको यह movie कैसा लगा नीचे comment section में जरू लिखेगा दोस्तों और कैसे movie आपको अच्छा लगता है इस चैनल में आप explain चाहते हैं वो भी जरू लिखे मुझे इंत्यार रहा दोस्तों आपके तीके मीठे comment का